Hello and welcome friends, welcome to Pharmaveda Gyan. तो Uttar Pradesh university of medical science Saifai में जो आपकी वैकेंसी निकली है, तो इसमें जो है हम Syllabus जानेंगे, किस तरीके के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, क्या एग्जाम पैटर्न रहेगा और किस तरीके से आपको जो है अपनी प्रिपरेशन करनी चाहिए। तो अभी हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं, जो आपकी पोस्ट रहेगी जिसमें कि जनरल इंस्ट्रक्शंस, जनरल जो आपका एप्टीट्यूड का पार्ट है वो किस तरीके से रहेगा। अभी जो है मेन हम senior administrative assistant की पोस्ट के लिए बात करेंगे कि कैसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, ccs rules आपको किस तरीके से पढ़ना है। तो अगर आपने इसका फॉर्म फिलअप नहीं कराया तो आप लोग बहुत जल्द कर लीजिए, क्योंकि इसकी लास्ट डेट आपकी जो है 16 जनवरी जो है रहेगी। ठीक है, तो इसके रिगार्डिंग जो है सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, क्या क्वालिफिकेशन है, किस तरीके से जो है इसमें एज क्राइटेरिया है, क्या एक्सपीरियंस मांगा गया है, तो वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी हम सबसे पहले जान लेते हैं कि कैसी पोस्ट रहेगी, तो कौन-कौन सी पोस्टें रहने वाली है वो भी आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे ये पोस्टें जो है आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो काफ़ी कम समय आपके पास बचा है, तो 16 जनवरी से पहले आप लोग जो है ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो अभी जो जनरल Syllabus रहेगा, सबसे इंपॉर्टेंट जो रहने वाला है, 2 घंटे का इसमें आपको टाइमिंग रहेगी, जिसमें कि 300 जो है मार्क्स के ये आपके क्वेश्चंस रहेंगे। टोटल क्वेश्चंस जो है वो 100 रहने वाले हैं। तो एग्ज़ाम पैटर्न की अगर हम बात करें तो इसमें senior administrative assistant की जो पोस्ट रहेगी, तो इसमें जो है आपका एप्टीट्यूड टेस्ट रहेगा। तो इसमें आपके क्वेश्चंस जो रहने वाले हैं, जनरल इंग्लिश के 10 क्वेश्चन रहेंगे, जनरल नॉलेज के 10 क्वेश्चन, रीजनिंग के 10 क्वेश्चन और मैथमेटिकल एप्टीट्यूड के जो हैं 10 क्वेश्चंस रहेंगे। तो टोटल आपके 10 क्वेश्चन रहने वाले हैं, जो कि 4 रहेंगे। ठीक है, तो 4 पार्ट हो गए और 3 नंबर के रहेंगे। तो टोटल जो आपका रहने वाला है वो 120 नंबर का टोटल होगा। ठीक है, तो ये आपका पार्ट ए रहेगा। इसके बाद जो पार्ट बी रहने वाला है, जो कि कोर सब्जेक्ट है, जो कि 60 मार्क्स का रहने वाला है, तो 60 इंटू 3 कर लेना है आपको, तो आपकी जो है 180 मार्क्स का जो आपका कोर सब्जेक्ट रहेगा, तो उसमें आपको किस तरीके से प्रिपरेशन करनी है वो हम जान लेंगे। तो एसएससी लेवल के जो है आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जिसमें कि सीजीएल हो गया, सीएचएसएल हो गया, तो इनकी आपको प्रिपरेशन करनी होगी, जिससे क्वेश्चंस आपको दिखते हैं उसी प्रकार के रहेंगे एसएससी लेवल के। ठीक है, तो यहाँ पे आपने देख लिया जो मेन पार्ट आपका रहने वाला है, जो कि हम अभी डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि senior administrative assistant का रहेगा। तो देखिए क्वेश्चन पेपर जो रहेगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहेगा। तो अभी जब एडमिट कार्ड आएगा तो उसमें आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा कि किस तरीके से एग्ज़ाम होगा। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले जो देखना है, फंडामेंटल रूल्स देखने हैं, सप्लीमेंट्री रूल्स देखने हैं, टीए रूल्स, एलटीसी रूल क्या रहते हैं, लीफ रूल क्या रहते हैं, मेडिकल अटेंडेंस क्या रहती है, क्या रूल रहते हैं, ccs rules तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, काफ़ी जो है बच्चे इसमें मतलब मार्क्स स्कोर नहीं कर पाते। ठीक है, तो कंडक्ट रूल रहेगा जो आपके गवर्नमेंट के द्वारा बनाए गए हैं, जिसमें कि ccs rules का 1965 जो है रहेगा, ठीक है। तो दो जो है इसमें आपको मेन जो है अच्छे से प्रिपेयर करने हैं, 1964 और 1965, क्योंकि काफ़ी जो है रूल्स आपको दिखेंगे, लेकिन जो मेन आपको फोकस करना है वो दो ही रूल्स में करना है। जनरल फाइनेंशियल रूल्स जो कि 2017 के अकॉर्डिंग रहेगा वो आपको देखना है। इसके बाद ऑफिस प्रोसीजर क्या रहता है, इंस्टीट्यूशनल एडमिनिस्ट्रेशन क्या रहता है, आरटीआई एक्ट 2005 जो आरटीआई रहती है 2005, सीसीएस पेंशन रूल क्या रहेगा, न्यू पेंशन स्कीम क्या रहने वाली है, इसके साथ ही लीडरशिप, टीम वर्क, तो ये आपको मैनेजमेंट के क्वेश्चंस भी रहेंगे। तो ये सभी जो है टेन टॉपिक्स आपको देखने को मिलेंगे। इसके साथ ही जो है आपको कॉन्स्टिट्यूशन लॉ पता होना चाहिए, केस लॉ और ईटीसी। साथ ही कंप्यूटर का जो है बेसिक नॉलेज आपको होना चाहिए, जैसे कि आपने देख लिया कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन, रैम रोम क्या होता है, file system, input output devices, इसके साथ ही relation between hardware and software, operating system क्या रहता है, एमएस ऑफिस क्या रहता है। तो मतलब कंप्यूटर का जो बेसिक जानकारी होती है वो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो इसमें including M S Excel, M S Office, ये आपको जो है पता होना चाहिए। पावर पॉइंट किस तरीके से एक्सेस करते हैं, उसमें कुछ आपके शॉर्टकट कीज़ रहते हैं, तो वो भी आपको जो है इसमें पता होने चाहिए। तो ये आपका कंप्लीट जो है Syllabus रहने वाला है जो कि सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर का रहेगा। तो कुछ क्वेश्चंस देखते हैं कैसे क्वेश्चंस जो है पूछे जाते हैं। अगर आप जो है हमसे जुड़ना चाहते हैं या फिर इनरोल होना चाहते हैं, जिसमें कि हम जो है ये सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, इनके प्रीवियस क्वेश्चंस देखेंगे किस तरीके से पूछे गए हैं, ccs rules के कैसे क्वेश्चन बनते हैं, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, उससे आपकी जो है तैयारी काफ़ी इम्प्रूव होगी। तो, तो कैसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे और अपनी प्रिपरेशन आप लोगों को किस तरीके से करनी चाहिए तो वो हम देख लेंगे। तो इसमें जो है आपके क्वेश्चंस जो रहेंगे वो एमसीक्यू रहने वाले हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस आपको देखेंगे जो कि ऑनलाइन मोड में ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा हिंदी और इंग्लिश में। तो इसमें देख सकते हैं which section of the right to information act 2005 is related with penalties. तो ऐसे क्वेश्चंस आपको देखेंगे तो इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो 20 रहेगा। इसके साथ ही नेक्स्ट क्वेश्चन अगर देखें तो which of the following is part of a government letter. तो इसमें जो लेटर रहता है वो कौन से पार्ट रहेगा, मतलब लेटर हेड रहेगा, name and organisation of sender, तो बोथ जो है इसके गवर्नमेंट लेटर के जो है पार्ट होंगे। तो ये जो है हिंदी में अगर आप चाहते हैं तो हिंदी में भी हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। तो ये बस डेमो है कि कैसे क्वेश्चंस आपको दिखेंगे। तो ये आपका देखिए जनरल फाइनेंशियल रूल 2017 से जो है क्वेश्चन रहेगा। तो इसमें है which chapter of general financial rule 2017 is related with the contract management. तो ये जो रहेगा वो 8 जो है इसका आंसर रहेगा। जो चैप्टर 8 है उसमें जो है कॉन्ट्रैक्ट मैनेजमेंट की जो है आपको रिलेटेड टॉपिक्स दिखेंगे। तो ऐसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। इसके साथ ही अगर हम नेक्स्ट देखें तो ये आपके कुछ लीव से संबंधित क्वेश्चन है, मतलब जो छुट्टियां रहती हैं वो किस तरीके से रहती हैं, कैलेंडर में क्या आपका प्रोसीजर रहता है, तो ये सभी आपके गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेटिव के जितने भी टॉपिक्स रहते हैं वो आपको देखने होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपका जो है ऑफिस प्रोसीजर से क्वेश्चन आया है और साथ में जो है आपको सारी चीज़ें देखनी होंगी, कैसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो ये आपने देख लिया कि कैसे क्वेश्चंस आपको जो है सेंट्रल सर्विस रूल्स जो है आपको पढ़ना होगा, तो जिसमें कि कंडक्ट रूल रहता है, लीफ रूल रहता है, तो वो सारी चीज़ें रहेंगी। तो यहाँ पे आपने देख लिया कैसे क्वेश्चंस आएंगे, ये बस एक डेमो है किस तरीके से आपको अपनी प्रिपरेशन करनी होगी। तो अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, जिसमें कि हम आपको प्रीवियस क्वेश्चंस जो है प्रोवाइड कराएंगे और साथ में जो है थ्योरी पार्ट, जो इसका थ्योरी पार्ट रहता है वो आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, जिसमें कि जो टॉपिक वाइज है आपको सारे टॉपिक्स प्रोवाइड कराए जाएंगे कि किस तरीके से आपको अपनी प्रिपरेशन करनी चाहिए। तो यहाँ पे आपको व्हाट्सअप नंबर दिख रहा होगा, तो इस नंबर पे आप लोग जो है हमें व्हाट्सअप करें, आप जो है कोर्स में इनरोल हो सकते हैं, जिसमें कि हम सारे जितने भी ccs rules हो गया, एलटीसी रूल हो गया, आपके ऑफिस प्रोसीजर हो गया, आरटीआई एक्ट रहते हैं, तो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आप लोग जो है इनरोल हो सकते हैं। कोर्स की फ़ीस जो रहने वाली है वो सिर्फ और सिर्फ टू डबल नाइन रहेगी, मात्र जो है दो सौ निन्यानबे जो है आपकी कोर्स फीस रहेगी, जिसमें कि आप पे करने के बाद आपको जो है एक लिंक मिलेगा, उसको आप ज्वाइन करें, जिसमें कि आपको सारे जो है स्टडी मटेरियल की जो है पीडीएफ प्रोवाइड करा दी जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपने देख लिया, तो काफ़ी कैंडिडेट जो है हिंदी मीडियम के होंगे, उनके लिए भी जो है हम हिंदी में आपको प्रोवाइड कराएंगे। तो अभी तो देखिए इंग्लिश में ये आप लोग देख रहे होंगे, तो अगर आप हिंदी में चाहते हैं तो वो सारी चीज़ें भी आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो आप लोग जो है हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, सिर्फ आप व्हाट्सअप में मैसेज कर दें कि आप लोग जो है यूपी में जो आपका सैफई में जो वैकेंसी निकाली है उसमें आपने senior administrative assistant की पोस्ट के लिए अप्लाई किया हुआ है और आप जो है इस कोर्स के लिए अवेल करना चाहते हैं, ठीक है। अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं उसके रिगार्डिंग जो है आपको डिस्क्रिप्शन में वीडियो मिल जाएगी कि क्या प्रोसीजर है, क्या एलिजिबिलिटी कंडीशंस रहेंगी, ठीक है। तो ये हमने देख लिया, सारे क्वेश्चंस जो रहेंगे आपके सब्जेक्ट के वाइज, मतलब सब्जेक्ट से ही रिलेटेड रहेंगे, कहीं भी ऐसे क्वेश्चन नहीं रहेंगे कि बाहर से आगे या फिर आउट ऑफ the syllabus हमने जो है क्वेश्चन डिस्कस कर लिए। तो आप लोग जो है इनरोल होना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, यहाँ पे आपको व्हाट्सअप नंबर दिखेगा। और कोर्स की देखिए फ़ीस हमने जो है बहुत ही कम रखी है, सिर्फ आपका टू डबल नाइन रखी है। तो टू डबल नाइन में हम आपको Notes प्रोवाइड कराएंगे, प्रीवियस क्वेश्चंस रहेंगे। तो प्रीवियस क्वेश्चन जो रहेंगे ऑल इंडिया जितने भी ccs rules से क्वेश्चन पुटअप किए गए हैं उससे आपको मिलेंगे कि कैसे क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं अभी तक और किस तरीके का पैटर्न जो है आपका पूछा जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और आगे भी जो है इसके रिगार्डिंग जो है हम डिटेल वीडियो लाएंगे, तो आप लोग कोर्स से इनरोल हो सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।